दोस्तों, मैं आपको वीडियो की शुरुआत में ही बताना चाहूँगा कि आप हमारे वीडियो को देखकर कोई भी एमसीएक्स के ऊपर ट्रेडिंग ना करें। हमने कभी भी हमारे वीडियो से आपको एमसीएक्स के ऊपर ट्रेडिंग की सलाह नहीं दी है। हमने हमारे वीडियो से लगातार गोल्ड और सिल्वर के ऊपर हमारा सिर्फ नज़रिया यानी कि विश्लेषण ही शेयर किया है। तो अगर आप हमारा वीडियो देखकर कोई भी ट्रेडिंग करते हो तो आपको अपने रिस्क के अनुसार ही काम करना चाहिए, क्योंकि हमने आपको कभी भी हमारे वीडियो से कोई भी ट्रेडिंग की सलाह नहीं दी है। हम ये ज़रूर कहेंगे कि हमने हमारे वीडियो से लगातार इन्वेस्टमेंट की ही बात की है, तो कृपया ये बात को ध्यान में रखें। दोस्तों, आज भारतीय समय अनुसार शाम को छः बजे अमेरिका के अंदर महत्वपूर्ण जीडीपी का डेटा आ चुका है। मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था जीडीपी 3.2 परसेंट पे आ सकता है, लेकिन एक्चुअल में जीडीपी आया है 3.4 परसेंट पे, यानी कि मार्केट के एक्सपेक्टेशन को एक बड़े मार्जिन से जीडीपी के डेटा ने बीट किया है, जो डॉलर इंडेक्स के लिए पॉजिटिव है। उसी तरह से आप देख सकते हो अमेरिका के अंदर दूसरा महत्वपूर्ण डेटा आया है इनिशियल जॉबलेस क्लेम्स का। मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था ये डेटा दो लाख बारह हजार के पास आ सकता है, लेकिन एक्चुअल में डेटा आया है दो लाख दस हजार के पास, यानी कि मार्केट के एक्सपेक्टेशन से ये डेटा नीचे है, जो डॉलर इंडेक्स के लिए पॉजिटिव है। ये डेटा मार्केट के एक्सपेक्टेशन से नीचे है, उसके बावजूद भी डॉलर इंडेक्स के लिए पॉजिटिव इसीलिए है क्योंकि इनिशियल जॉबलेस क्लेम्स मतलब अनएम्प्लॉयमेंट रेट, और अगर अनएम्प्लॉयमेंट मार्केट के एक्सपेक्टेशन से नीचे आई है तो वो डॉलर इंडेक्स के लिए पॉजिटिव है। तीसरा महत्वपूर्ण डेटा आया है यूएस पेंडिंग होम सेल्स का। मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था ये डेटा 1.4 परसेंट पे आ सकता है, लेकिन एक्चुअल में डेटा आया है 1.6 परसेंट पे, यानी कि मार्केट के एक्सपेक्टेशन से ये डेटा अच्छा है, जो डॉलर इंडेक्स के लिए फिर से एक बार पॉजिटिव है। चौथा महत्वपूर्ण डेटा आया है यूएस पीसीई प्राइजेस का। मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था ये डेटा 1.8 परसेंट पे आ सकता है और ये डेटा आया है 1.8 परसेंट पे, तो ये डेटा डॉलर इंडेक्स के लिए न्यूट्रल है।
उसी तरह से पांचवा महत्वपूर्ण डेटा आया है कोर पीसीई प्राइजेस का। मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था ये डेटा 2.10 परसेंट पे आ सकता है, लेकिन एक्चुअल में डेटा आया है 2 परसेंट पे। तो दोस्तों, हमने जो पांच डेटा देखे उनमें से सिर्फ यही एक डेटा है जो डॉलर इंडेक्स के लिए थोड़ा सा निगेटिव है और बाकी सब डेटा डॉलर इंडेक्स के लिए पॉजिटिव है। उसके बावजूद भी आज डॉलर इंडेक्स के अंदर बड़ी तेज़ी नहीं दिख रही है। डॉलर इंडेक्स के अंदर आज भी तेज़ी बनी है, लेकिन ये तेज़ी उतनी बड़ी नहीं है जितना डेटा हमें पॉजिटिव दिख रहा है। लेकिन दोस्तों, इसका ये मतलब नहीं है कि हमारा नज़रिया डॉलर इंडेक्स के ऊपर निगेटिव है। आप देख सकते हो डॉलर इंडेक्स अभी ब्रेकआउट लेवल के बहुत ही पास काम कर रहा है, तो हमें डॉलर इंडेक्स के ऊपर अभी नज़रिया मंदी का नहीं करना चाहिए। लेकिन दोस्तों, इसका ये मतलब भी नहीं है कि हमें नज़रिया गोल्ड और सिल्वर के ऊपर मंदी का करना है। हमने आपको क्लियरली बताया है कि आने वाले हफ्तों में हमने हमारा नज़रिया तेज़ी से न्यूट्रल का किया है, ना कि मंदी का किया है। यानी कि हम गोल्ड सिल्वर के ऊपर ना ही बड़ी तेज़ी में है ना ही बड़ी मंदी में। हमें लगता है गोल्ड सिल्वर के अंदर कंसोलिडेशन हो सकता है। जैसे कि हमने वीडियो के अंदर देखा कि अमेरिका के अंदर जो पांच महत्वपूर्ण इकोनॉमिकल डेटा आज शाम को आए हैं, ये पांच डेटा में से चार महत्वपूर्ण डेटा डॉलर इंडेक्स के लिए सपोर्ट करते हैं और सिर्फ एक ही डेटा है जो डॉलर इंडेक्स के लिए थोड़ा सा निगेटिव है। उसके बावजूद भी आप देख सकते हो आज गोल्ड के अंदर तेज़ी बन रही है। हमने हमारे मेंबर्स को ये क्लियरली बताया था कि हमें लगता है कि अगले हफ्ते यानी कि ये हफ्ते गोल्ड के अंदर 20 से 30 डॉलर की तेज़ी बन सकती है, क्योंकि मार्च 2024 की क्लोजिंग ये हफ्ते आने वाली है और पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा है कि गोल्ड हाईएस्ट लेवल पर क्लोज हो सकता है। हमने हमारे मेंबर्स को ये बताया था कि हमारा एक्सपेक्टेशन है कि गोल्ड 2200 डॉलर के बहुत करीब क्लोज होना चाहिए और आप देख सकते हो अभी गोल्ड जब हम वीडियो बना रहे हैं तब काम कर रहा है 2211 डॉलर के पास, यानी कि दोस्तों ये तो 2200 डॉलर के भी ऊपर है और हमने हमारे मेंबर्स को ये क्लियरली बताया था। अभी जो चार्ट आप वीडियो के अंदर देख रहे हो ये गोल्ड का मंथली चार्ट है। आप देख सकते हो 2019 की एक बहुत ही अच्छी तेज़ी के बाद अगस्त 2020 के अंदर जो गोल्ड ने हाई लगाया उसे गोल्ड ने लगभग साढ़े तीन साल के बाद क्लोजिंग बेसिस पर ये मार्च 2024 में तोड़ा है और गोल्ड एक बहुत ही बड़ा ब्रेकआउट मंथली चार्ट के ऊपर दे रहा है। दोस्तों, आप इसे अभी क्लियरली देख सकते हो। दोस्तों, गोल्ड मार्च 2024 के हाईएस्ट लेवल के पास क्लोज होने जा रहा है, जो ये क्लियर इंडिकेट कर रहा है कि गोल्ड के मंथली चार्ट के ऊपर बहुत ही स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट आ रहा है। दोस्तों, आपको ये स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट के बाद भी अगर गोल्ड में मंदी में रहना है तो आप रह सकते हो। साढ़े तीन साल के बाद अगर बहुत ही स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट गोल्ड के मंथली चार्ट के ऊपर आ रहा है तो इसके कुछ तो मायने हैं, इसे बिल्कुल भी हल्के में ना लो। और अप्रैल 2024 में अगर गोल्ड आपको नीचे के लेवल्स के पास खरीदारी का मौका देता है तो इन्वेस्टमेंट के लिए खरीदारी करना ना भूलो, क्योंकि दोस्तों ये मार्च 2024 में गोल्ड बहुत ही बड़ा ब्रेकआउट साढ़े तीन साल के बाद देने जा रहा है। तो अगर आप गोल्ड के ऊपर मंदी का व्यू लेकर चलोगे तो मुझे लगता है आपको प्रॉब्लम्स आ सकती है। मेरा नज़रिया एकदम सिंपल है कि गोल्ड के मंथली चार्ट के ऊपर बहुत ही बड़ा ब्रेकआउट आने जा रहा है। जो भी गिरावट अप्रैल 2024 में गोल्ड में आएगी, वहां पर मैं सिर्फ इन्वेस्टमेंट के लिए खरीदारी का ही सोचूंगा। दोस्तों, हमने आपको हमारे वीडियो से हमेशा बताया है कि आप सिप यानी कि एसआईपी के द्वारा गोल्ड के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हो और हमने आपको बहुत सारे ऑप्शंस भी बताए हैं जिनका इस्तेमाल करके आप गोल्ड की तेज़ी का फ़ायदा उठा सकते हो। तो मैं आपको सिर्फ इतना बताना चाहूँगा कि गोल्ड के ऊपर आप मंदी में बिल्कुल भी ना रहो और हमने लगातार आपको इसके रीजंस वीडियो के अंदर बताए हैं। सिल्वर के अंदर भी मंथली चार्ट के ऊपर एक बहुत ही अच्छी क्लोजिंग आने जा रही है। सिल्वर के अंदर ब्रेकआउट अब तक कंफर्म नहीं हुआ है, लेकिन दोस्तों मुझे लगता है कि गोल्ड अगर बहुत ही बड़ा ब्रेकआउट दे रहा है तो सिल्वर भी आने वाले समय में ब्रेकआउट ज़रूर देगा। हमने आपको वीडियोस के अंदर ये क्लियरली बताया है कि बुल मार्केट की शुरुआत या फिर नए ट्रेंड की शुरुआत सबसे पहले गोल्ड करता है और जब ये ट्रेंड सेट हो जाता है तो सिल्वर इसे आउट परफॉर्म करना शुरू करता है। तो ये वीडियो का सारांश ये है कि अमेरिका के अंदर इकोनॉमिकल डेटा बहुत ही स्ट्रांग आने के बावजूद भी गोल्ड के अंदर तेज़ी बन रही है।
और मार्च 2024 में गोल्ड हाईएस्ट लेवल के पास क्लोज हो रहा है, जो हमें बता रहा है कि मार्च 2024 में गोल्ड में मंथली चार्ट के ऊपर एक बहुत ही बड़ा ब्रेकआउट आने जा रहा है। तो अप्रैल 2024 में अगर गोल्ड के अंदर कोई भी गिरावट आती है, आपको नजरिया सिर्फ खरीदारी का इन्वेस्टमेंट के लिए रखना चाहिए। दोस्तों, अगर आप ट्रेडिंग करते हो तो मैं आपको बताऊंगा कि आपको हमारे चैनल की Membership एक बार तो ज़रूर लेनी चाहिए। हम ऑपरेटर्स के डेटा का एनालिसिस हमारे मेंबर्स को देते हैं और हमने आपको लगातार कहा है कि अगर आप Gold Silver के अंदर रेगुलरली काम करते हो तो हमारा ऑपरेटर के डेटा का एनालिसिस आपको बहुत ही मदद कर सकता है और इसका आपको हमने प्रूफ भी दिया है। जब फरवरी 2024 में सब लोग मंदी में थे, वो समय पे सिर्फ हम लोग ही तेजी में थे और आप सबने देख लिया कि फरवरी के बाद से अब तक गोल्ड और सिल्वर के अंदर किस तरह की बड़ी तेजी बन चुकी है। तो मैं सिर्फ आपको इतना कहूँगा कि अगर आप ट्रेडिंग करते हो या फिर Gold Silver के अंदर रेगुलरली काम करते हो तो आपको हमारी Membership एक बार तो लेके देखनी चाहिए। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.